और बड़ी खबर वेंगलूरू से है जहांपर एक रेस्टरॉं में लगी आग में पांच लोगों की मौत हो गई है सबसी माकेट इलाके में बने किलाश पारें रेस्टरॉं में अजानक आग लग गई रेस्टरॉं कुबारा संग बिल्डिंग के ग्राउंट फ्लोर पर है हाथसा कर रात खरीब धाई बजे हुआ मनने वाले सबी पांच लोग बता जा रहा कि रेस्टरॉं के स्टाफ थे जो अंदर सो रहे थे रात धाई बजे के करीब धुआ उठा ये जानकारी में लेकि आग लगई है ये लोग हाथसे के स्टरॉं पुलिस ने बताया कि आग लगने के कारणों का फिलहाल पता नहीं लग पाया है लेकिन पूरे मामले की पड़ताल जा रही है और ये तस्वीर आप देखिए सब कुछ जलकर राख हो गया वाँ पर भयानक आग लगी अंदर पांच लोग जो स्टाफ था वो सो रहा था रात धाई बजे के करीब आग का धुआ उठा अलाकि किस वजह से आग लगी है ये अभी साफ नहीं है पुलिस के मताबिक कुछ लोगों ने रात धाई बजे धुआ उठता देखा फायर बिगेड ने जब आग पर खाबू पाया तब तक पांश लोगों की मौत हो चुकी थी ये सबी लोग रेश्टरॉं के ही कर्म चारी थे बता जा रहा है कि आग पहलने के वक्त रेश्टरॉं बंद था और वक्त पर लोग बाहर नहीं निकल पाए कुछ दिन पहले ही मौंबई के आपको याद होगा कमला मिल्स में मोजोज रेश्टरॉं और वन अवब में आग लगी थी 14 लोगों की जान चली गई थी मौंबई में आग के बाद कई रेश्टरॉं में अवैद निर्मान को तोड़ा गया लेकिन लोगों की जान से खिलवार सिर्फ मौंबई नहीं में ही नहीं देश के दूसरे बड़े शहरों में भी हो रहा है ये दो तस्वीर आप देख रहे हैं